चेंद दोस्तों मेरे नाम है अतुल और स्वागत है अपका अपनी डिप चनल अतुल डिक बजार में दोस्तों कुछ समय पहले वीवो ने T2X 5G एक चीपेस्ट 5G डिवाइस लाँच की थी जो कि Demensity 60207NM नए वाले प्रोसेसर के साथ में लाँच की थी इस डिवाइस का दोस्तों इस फीडियो में हम कैमरा रिव्यू आपके लिए लेके आगया है बेक साइड में दोस्तों काफी अच्छा आपको कलर चेंजिंग डिजाइन मिलता है पीछे की तरफ ही आपको 50 प्लस 2 मेगा पिक्सल का कैमरा मिलता है और फ्रेंट में दोस्तों वाटर डॉप नॉच के साथ 6.5 इंचेस का FHD प्लस डिस्प्ले मिलता है और सामने ही आपको वाटर डॉप नॉच में एक 8 मेगा पिक्सल का कैमरा मिलता है 5000 इमेच की बैटरी मिलती है 18 वाट की फास्ट चार्जिंग इस डिवाइस में मिल जाती है आप जुस्तों इस डिवाइस का जो प्राइजिंग है 4GB 128GB वह एक्शुल में 13000 रुपाई का बट वन थाउजर रुपिस का डिस्काउंड मिल जाता है यानि की 11999 में आपको याने 12000 रुपे में यह डिवाइस आपको मिल जाती है जो की वीवो की तरफ से अब तक की सबसे चीपेस्ट डिवाइस है और एक नए प्रोसेसर के साथ में आती है यह प्रोसेसर चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब जरो से कर लिजेगा बेल एकन को भी प्रेस कर लिजेगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अप्लोड करें नोडिफिकेशन आप तक पहुँच ज और अपाचर आप अट्जेस्स कर सकते हूँ तो नों में यह आपको मिल जाते है साही में दुस्तो即 Cemillers पेर हम जाते हैं तो यहां पेंद हैंपको सब्सक्राइब फश्चतुम्हीं थे इसलोर मिल जाते हैं थो यहां पर हैं पर नॉब 60fps का option मिल जाता है तो यह काफी अच्ची बात है इस price segment में आपको 1080p 60fps का option मिलता है and front में दोस्तो आपको normal 720p 1080p वाला option मिलता है इसके ऑलाव दोस्तो वीडियो में भी आपको stabilization का option मिलता है जादे में जुस्तों आपको vlog mode का option मिलता है, इसे आप अच्छे से आप vlog mode यूज़ कर सकते हो, और का option में 50 megapixel का dedicated option मिलता है, जुस्तों pro mode live photography का option मिलता है, slow motion photography में आप 720p 120fps पे video record कर सकते हो, इसके लाद जुस्तों photo and video दोनों में ही आपको max to max 10x tube का option मिलता है, कुछ live photo हमने य क्लिक करिए और ये rare camera से पड़ा पड़ से और कुछ भी samples हम यहाँ पर देख लेते हैं, Vivo T2X 5G device के तो यहाँ पर दोस्तों अपने day to night सारे collections देखे, यहाँ पर एक चीज आपने notice की होगी, कि जो day lighting condition है, उसमें काफी अच्छी photos ले लेता है, बट low lighting condition in night mode में यह अच्छी photo नहीं ले लेता है, यहाँ पर OD update की तोरी से fix किया जा सकता है और all price के according यह camera काफी अच्छे तरीके से work करता है, और सबसे अच्छी बात है कि यह cheapest 5G device है, जो कि Vivo की तरफ से हाँ पर present कीए यह only 12,000 में आपको यह 5G device मिल जाती है, और all यहाँ पर एक camera जो है ठीक ठाक ही work करता है असे इस mobile की regarding deep review channel पे और बहुत है, चेक आउट जरो से करेगा, इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, नेक्स ने वीडियो के साथ में तब तक इल जाएं बोलते रहे हैं, बंदे मातरम